लग्शरी सेग्मेंट में ताबर तोर लॉंच हो रहे हैं और अब BMW ने इस लिस्ट को लंबा कर दिया है अपनी नई X3 को लॉंच करके BMW ने हाल ही में 7 Series Active Hybrid के Special Edition को लॉंच किया था और उस लग्शरी वाली पेशकर्ष के बाद SUV की बारी थी X3 का अपग्रेड़ वर्जन लॉंच किया गया है 44,90,000 रुपे की कीमत में इसके दो वेरियंट X-Drive 20D Expedition और X-Drive 20D X-Line में खरीदा जा सकता है X3 के अपग्रेड़ वर्जन को 2014 के जिनीवा Motor Show में पेश किया गया था हाला कि बदलाव बाहरी है और इंजिन में बदलाव नहीं किया गया है बंपर और सिगनिचर ग्रिल को री डिजाइन किया गया है और क्रोम को ज़्यादा इस्तमाल में लाया गया है साथ ही नई तरह की टेल लैंप्स और हेड लैंप्स और साथ ही आलोई वील्स का प्रयोग X3 के लुग को और भी बहतर बनाता है पुरानी मॉडल के मुकाबले वील्स बड़े और आकरशक बनाए गए है X3 डीजल इंजिन में खरी दी जा सकती है जिसमें 2 लीटर और 3 लीटर इंजिन विकल्प है और मैनूल ट्रांसमिशन में उपलब्त नहीं होगी यानी 8-speed steptronic automatic transmission में खरी दी जा सकती है और 2 लीटर वाले इंजिन में ज्यादा ताकत और टॉक दी गई है 190 बीएशबी की ताकत और 400 न्यूटन मीटर का टॉक इंटीर्यर्स को भी BMW ने इस signature edition में बदला है और प्रीमियर बनाए गया है कर दो कर दो कर दो